स्वागत है आपके इस वीडियो में। विज्ञान, फिजिकल साइंस और biological science as well as math के कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं जो कि कई बार पूछे जाते हैं, अक्सर पूछे जाते हैं। तो आइए उस पर डिस्कस करते हैं। इसी क्रम में हम शुरू करते हैं। सबसे पहले कौन सा, विज्ञान में शिक्षण में, सॉरी, विज्ञान शिक्षण में प्रयोगशाला का महत्व। अब देखिए, भौतिकी विज्ञान की बात करें या जीव विज्ञान की बात करें, दोनों विज्ञान में ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ गणित के लिए भी इंपॉर्टेंट है कि प्रयोगशाला का क्या महत्व है। तो देखिए, विज्ञान को करना ही विज्ञान का सीखना होता है। विज्ञान को सीखने के लिए और कोई विधि नहीं है। ये किसने कहा था? डॉक्टर डी एस कोठारी ने कहा था कि विज्ञान को आप बस सीख सकते हैं, किसमें? प्रयोगशाला में ही सीख सकते हैं, बिना प्रयोगशाला के आप विज्ञान को नहीं सीख सकते। कौन सा विज्ञान? हम दोनों भी, जब भी बात विज्ञान की हो तो भौतिकी विज्ञान और जीव विज्ञान दोनों को समझिए। अगर आप भौतिकी विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो यहाँ लिखिए कि भौतिकी विज्ञान के शिक्षण के उद्देश्य केवल ज्ञान प्राप्त करना नहीं, बल्कि उनमें विभिन्न कौशल एवं योग्यताओं का प्रकाशन करना है, विकास करना है, जिससे छात्रों के अंदर वैज्ञानिक विधि एवं अभिवृद्धि के आवश्यक तत्वों का विकास हो सके। अगर आप जीव विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो सेम चीज़ को लिखिए कि जीव विज्ञान के शिक्षण का उद्देश्य केवल ज्ञान प्राप्त करना नहीं, बल्कि उनमें विभिन्न कौशल एवं योग्यताओं का विकास करना है, जिससे छात्रों के अंदर वैज्ञानिक विधि एवं अभिवृद्धि के आवश्यक तत्वों का विकास हो सके। ठीक है, आप इन चीज़ों को लिखिए। अब आइए, और प्रयोगशाला के बिना, ये भी लिखना पड़ेगा, और प्रयोगशाला के बिना चाहे वो भौतिकी विज्ञान हो या जीव विज्ञान हो, शिक्षण संभव नहीं। प्रयोगशाला के सहायता से ही बालक स्वयं क्रिया करके ज्ञान प्राप्ति कर सकते हैं, क्रिया करके, स्वयं क्रिया करके ज्ञान प्राप्ति कर सकते हैं तथा विभिन्न वस्तुओं का निरीक्षण एवं प्रयोग करके सैद्धांतिक ज्ञान वास्तविकता को समझ सकते हैं। बात समझ में आ रही है? मतलब प्रयोगशाला के बिना विज्ञान संभव नहीं। इन चीज़ों को आपको लिखना पड़ेगा किताब में। अब आइए, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, सवाल आपसे ये भी पूछा जा सकता है, मान लीजिए कि भौतिकी विज्ञान या जीव विज्ञान प्रयोगशाला के आवश्यक तत्व पूछा जा सकता है, या फिर आपसे पूछा जा सकता है प्रयोगशाला निर्माण के के बिंदु, जब आप कोई प्रयोगशाला बनाना चाह रहे हैं तो कौन-कौन से पॉइंट्स होना चाहिए, या फिर प्रयोगशाला के परिवार पूछा जा सकता है, या परिवार प्रयोगशाला को प्रभावित करने वाले कारक भी पूछा जा सकता है। तो देखिए, जब भी बात प्रयोगशाला की होगी तो क्या-क्या आपको आपके पास होगा। सो देखिए, सबसे पहले तो छात्रों की संख्या, छात्रों की संख्या डिपेंड करती है कि प्रयोगशाला लैब में जो चीज़ें हो रही हैं वो किस हद तक सही जा रही हैं। तो इनको प्रभावित करने वाले कारक में क्या-क्या है, छात्रों की संख्या है, ठीक है, प्रत्येक छात्र के लिए आवश्यक स्थान होना चाहिए, और प्रयोगशाला में उपयुक्त अब विभिन्न उपकरण, अब उपकरण में आपने देखा दो चीज़ें दिखी हैं। तो जब बात जीव विज्ञान की हो तो जीव विज्ञान में क्या-क्या उपकरण होते हैं, जैसे कि पहले भौतिक विज्ञान की बात करते हैं, चूंकि मैं फिजिक्स का स्टूडेंट हूँ। तो देखिए, भौतिक विज्ञान में जैसे आपके वर्नियर कैलिपर्स, आप इस चीज़ों को लिखिए, ये सब पॉइंट होगा, और पॉइंट के अंदर लिखिए कि प्रयोगशाला में उपयुक्त विभिन्न उपकरण कौन-कौन से होंगे। भौतिक विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो लिखिए विभिन्न उपकरण जैसे कि, अ, vernier calipers, screw gauge, lenses, अ, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण, प्रिज्म, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे लिखिए।
अगर आप जीव विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो लिखिए उसमें कि कोशिका, कोशिका या फिर जो भी सेल्स होते हैं, दांत होते हैं, माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप्स, तो जो भी जीव विज्ञान के उपकरण होते हैं आप उनके नाम यहाँ पे लिखिए। अब देखिए स्टोर रूम की व्यवस्था होनी चाहिए, शांत वातावरण होना चाहिए, प्राथमिक उपचार के साधन होने चाहिए, क्योंकि अक्सर लैब्स में क्या होता है कभी कभी कुछ एक्सीडेंट हो सकता है। तो देखिए ये हो गया प्रयोगशाला के बारे में, और ये आपने जाना कि प्रयोगशाला के आवश्यक तत्व कौन कौन से होते हैं। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि विज्ञान शिक्षण में संग्रहालय का क्या महत्व है। संग्रहालय का मतलब क्या होता है? म्यूजियम। म्यूजियम का क्या उपयोग है, ठीक है। तो देखिए चाहे भौतिकी विज्ञान की बात करें या जीव विज्ञान की बात करें, ठीक है, या फिर अगर इतिहास के स्टूडेंट हो तो उसके लिए भी संग्रहालय का महत्व बहुत ज़्यादा है आपके शिक्षण में। तो देखिए सबसे पहले संग्रहालय का होता क्या है। देखिए संग्रहालय से तात्पर्य वह सीमित स्थान, वह सीमित स्थान होता है जहाँ पर विभिन्न प्रकार के विषयगत वस्तुएं एकत्रित रहती हैं। विषयगत सब्जेक्ट से रिलेटेड वस्तुएँ एकत्रित होती हैं। इसे अंग्रेजी शब्द के म्यूजियम से समझा जाता है, जिसका संग्रहालय किसी भी विषय के शिक्षण में प्रभावी स्थान होता है, ठीक है। जिसका संग्रहालय किसी होता है, किसी भी विषय के शिक्षण में प्रभावी स्थान होता है। अब देखिए विज्ञान के बारे में बात करें तो आप भौतिकी विज्ञान या जीव विज्ञान एक प्रयोगात्मक विषय है जिसमें विभिन्न, जब आप भौतिकी विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो आप लिखिए विभिन्न उपकरण, सिद्धांत, मशीनों, यंत्र का अध्ययन प्रत्यक्ष अनुभव द्वारा किया जाता है। अगर आप जीव विज्ञान के विद्यार्थी हैं तो लिखिए जीव विज्ञान एक प्रयोगशाला विषय है, प्रयोगात्मक विषय है जिसके विभिन्न जीव जंतु, वनस्पति एवं उनके पर्यावरण का अध्ययन प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है, ठीक है। तो संग्रहालय से क्या होता है भाई, संग्रहालय से आपके प्रत्यक्ष अनुभव प्रदान होता है। अगर आप जीव विज्ञान हैं तो आप जंतुओं वनस्पतियों के बारे में अध्ययन प्राप्त करेंगे। अगर आप भौतिक विज्ञान के स्टूडेंट हैं तो विभिन्न उपकरण, सिद्धांत, मशीनों के बारे में प्रत्यक्ष रूप से अनुभव प्राप्त करेंगे, ठीक है। अब देखिए संग्रहालय से विद्यार्थी उपयुक्त विषय का प्रत्यक्ष अध्ययन कर अस्थायी ज्ञान प्राप्त करता है, ठीक है। अस्थायी नहीं, अस्थायी, अस्थायी ज्ञान प्राप्त करता है। तो जब आप संग्रहालय में जाके कुछ चीज़ों को देखेंगे तो आपको एक अस्थायी ज्ञान मिलेगा, प्रत्यक्ष ज्ञान मिलेगा। तो ये हो गया संग्रहालय का महत्व। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों संग्रहालय से लाभ क्या होता है भाई। अब संग्रहालय यानी कि म्यूजियम, म्यूजियम से क्या लाभ है? जिज्ञासा में वृद्धि, छात्रों के रुचि में वृद्धि, अवलोकन शक्ति का विकास, प्रत्यक्ष अनुभव, गुण एवं दोषों की विवेचना और शिक्षा को सरल और प्रभावी बनाने में सहायता। तो ये हो गए विज्ञान शिक्षण में संग्रहालय के लाभ। अगर लॉन्ग आंसर में पूछता है या फिर आठ नंबर में पूछता है तो इसको हेडिंग बना के इसके अंदर छाप दीजिए, ठीक है। अगर शॉर्ट में पूछता है तो केवल आप पॉइंट डाल दीजिए। अब आइए मेन, अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों। देखिए एक चीज़ तो कंफर्म है कि आपका एक लेसन प्लान पूछा जाएगा, वो भी लॉन्ग में, ठीक है। तो पंद्रह नंबर में एक लेसन प्लान आपसे पूछा जाएगा, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपसे केवल ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि आप लेसन प्लान से क्या समझते हैं, पाठ्य योजना का क्या अर्थ है। तो देखिए पाठ्य योजना का तात्पर्य उन सभी बातों के विस्तार पूर्वक विवरण से है, ठीक है। पहले आसान समझ में देखिए पाठ्य योजना क्या होता है। जब कोई शिक्षक पढ़ाने जाता है, शिक्षण कार्य करने जाता है, तो उससे पहले ना वो एक योजना बनाता है। वो दिमाग में भी योजना बना सकता है, लिखित रूप से भी योजना बनाता है, उसी को पाठ्य योजना कहते हैं। कहने का मतलब पढ़ाने से पहले बनाई गई योजना क्या कहलाती है, पाठ्य योजना कहलाती है। तो देखिए पाठ्य योजना का तात्पर्य उन सभी बातों के विस्तार पूर्वक विवरण से है जिन्हें शिक्षक एक निश्चित अवधि के अंदर कक्षा में पढ़ाने से पूर्व तैयार कर लेता है। वही बात लिखी गई है। इससे क्या होता है, इससे शिक्षक को शिक्षण कार्य करने में सहायता मिलती है तथा यह सुनिश्चित हो जाता है कि कक्षा में क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है और कितना पढ़ाना है। तो समझ में आ गई पाठ्य योजना क्या है। पाठ्य योजना की परिभाषा सिम्पसन ने क्या कहा था? सिम्पसन के अनुसार पाठ्य योजना में शिक्षक अपनी विषय सामग्री और छात्रों के बारे में जो कुछ भी जानता है, जो कुछ भी जानता है उन बातों को प्रयोग सुव्यवस्थित ढंग से करता है। तो ये हो गई पाठ्य योजना, मतलब योजना बढ़ा के बच्चों को पढ़ाना है। अब आइए देखते हैं पाठ्य योजना के शीर्षक क्या है। तो जब भौतिकी विज्ञान की बात करें तब भी यही पाठ्य योजना की परिभाषा होगी, पाठ्य योजना का अर्थ हो गया। जीव विज्ञान की बात करें तब भी यही पाठ्य योजना की परिभाषा होगी, चाहे कोई भी आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट हो, पाठ्य योजना का अर्थ यही होता है। अब आइए पाठ्य योजना की क्या है भाई, पाठ्य योजना के शीर्षक। आपने लेसन प्लान बनाया होगा तो अक्सर पूछता है, ठीक है, कि पाठ्य योजना के शीर्षक क्या है, भौतिक विज्ञान के पाठ्य योजना के शीर्षक, जीव विज्ञान के पाठ्य योजना के शीर्षक क्या है, किसी एक या दो का उल्लेख करिए, व्याख्या करिए। तो पाठ्य योजना के शीर्षक में देखिए बहुत सारे पॉइंट्स हैं, ठीक है। पहले डेट होता है ऊपर, कक्षा वर्ग लिखता है, विषय लिखता है, सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य किसे कहते हैं पता है? ऑब्वियसली पता होगा, ज्ञानात्मक उद्देश्य, भावात्मक उद्देश्य, मनोक्रियात्मक उद्देश्य, तो ये विशिष्ट उद्देश्य के अंतर्गत आती है। शिक्षक सहायक सामग्री उसमें लिखना होता है, ठीक है, बच्चों का पूर्व ज्ञान। शिक्षक सहायक सामग्री में क्या होता है भाई, black board, chart, chalk, duster, pointer, ये सारी शिक्षक पूर्व ज्ञान में बच्चों को पहले से क्या पता है। प्रस्तावना मतलब बच्चों से कैसे टॉपिक निकालना है, उद्देश्य कथन, और क्या होता है भाई, शिक्षण विधियाँ, प्रस्तुतिकरण, बोधात्मक प्रश्न, श्यामपट्ट कार्य, कक्षा कार्य, निरीक्षण, मूल्यांकन, पुनरावृत्ति और गृह कार्य। आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये लेसन प्लान के शीर्षक हैं, मतलब ये हेडिंग है कि जब भी लेसन प्लान बनाया जाता है तो इन चीज़ों का मेंशन किया जाता है। तो कभी-कभी ये सवाल 8 नंबर में भी पूछा जा सकता है कि पाठ्य योजना के विभिन्न शीर्षक कौन है, ठीक है। तो ये हो गई दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों पाठ्य पुस्तक के बारे में, मतलब टेक्स्ट बुक के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है कि what is text book, पाठ्य पुस्तक क्या होता है, विज्ञान के पाठ्य पुस्तक, विज्ञान में पाठ्य पुस्तक की क्या आवश्यकता है, ये सारी चीज़ें। तो देखिए सबसे पहले पाठ्य पुस्तक क्या होता है भाई। पाठ्य पुस्तक टेक्स्ट बुक का अर्थ क्या होता है, पाठ्य प्लस पुस्तक, अर्थात पाठ्य से संबंधित जो पुस्तकें होती हैं उन्हें पाठ्य पुस्तक कहते हैं। यह अध्यापक का मार्गदर्शन करने का कार्य करती है, ठीक है, और इसके द्वारा छात्रों को में स्वार्थ प्रणाली का विकास होता है, मतलब खुद से पढ़ने का विकास होता है। पाठ्य पुस्तक द्वारा किसी क्षेत्र विशेष की गतिविधियों को एकजुट कर पाना संभव हो पाता है। ओके, पाठ्य पुस्तक क्या है भाई, पाठ्य पुस्तक के द्वारा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी प्रभावशाली बनाने का कार्य किया जाता है। शिक्षण अधिगम, पढ़ाना और सीखना, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, प्रभावशाली बनाते हैं, इफेक्टिव बनाते हैं। पाठ्य पुस्तक की महत्व बहुत सारी चीज़ें हैं भाई। एक टेक्स्ट बुक का महत्व क्या है आप आसानी से लिख सकते हैं, कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताता हूँ। पाठ्य पुस्तकों से शिक्षकों तथा छात्रों के, के लिए मार्गदर्शक का कार्य करती है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। और दूसरा क्या होता है भाई, पाठ्य पुस्तक छात्रों को एक विषय वस्तु को संकलित करने में सहायता प्रदान करती है, ठीक है।
सारे पॉइंट्स को एक जगह इकट्ठा करने में। पाठ्य पुस्तक मंद बुद्धि तथा प्रतिभाशाली दोनों प्रकार के बालों के लिए उपयोगी है, चाहे आप टैलेंटेड है या थोड़ा सा वीक है तो दोनों के लिए उपयोगी है। पाठ्य पुस्तक के आधार पर कक्षा कार्य का मूल्यांकन संभव है। यह परीक्षा के समय छात्रों में सहायक होती है, ठीक है। पाठ्य पुस्तक जब हमारे पास किताबें रहेंगी तो एग्जाम के टाइम बहुत हेल्प मिलता है। इनके द्वारा छात्रों एवं शिक्षक के समय की बचत होती है, ये बहुत बड़ी बात है। पाठ्य पुस्तक के स्वाध्याय, जब भी बच्चे का मन हो स्वाध्याय कर सकता है। पाठ्य पुस्तक के आधार पर प्रत्येक राज्य में प्रत्येक कक्षा में एक निश्चित पाठ्य वस्तु का अध्ययन संभव होता है, ठीक है, एक निश्चित बना सकते हैं। पाठ्य पुस्तक से अध्ययन एक रूपता आती है, सारे बच्चे एक चीज़ पढ़ते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि हम कुछ और पढ़ रहे हैं, कुछ नहीं, सबके लिए एक पाठ्य पुस्तक बनी जाती है जिसमें एक रूप, एक रूपता आती है, एक समान रूप का अध्ययन का कार्य चलता रहता है। नेक्स्ट दोस्तों तो कि इस इनके माध्यम से छात्रों की स्मरण एवं तर्क शक्ति का विकास होता है। तो ये सारी चीज़ें पाठ्य पुस्तक की महत्व हो गई, ठीक है। पाठ्य पुस्तक की विशेषताएं, एक अच्छी पाठ्य पुस्तक, देखिए सवाल आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि एक विज्ञान की अच्छी पाठ्य पुस्तक की विशेषता बताइए, भौतिक विज्ञान या जीव विज्ञान, या बस ऐसे भी पूछा जा सकता है कि पाठ्य पुस्तक की विशेषता क्या है। तो मेरा कहने का मतलब बस दिमाग में रखे रहिए, अगर एग्जाम में आया तो छाप के आ जाइएगा, ठीक है, बस दिमाग में रखे रहिए कि पाठ्य पुस्तक की विशेषताएं क्या होती है, ठीक है। विषय वस्तु का संगठन तार्किक तथा मनोवैज्ञानिक होता है, मनोवैज्ञानिक रूप से पाठ्य पुस्तक होता है। विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण बालों के मानसिक स्तर के, मानसिक स्तर का मतलब क्या होता है, कोई ऐसा नहीं कि आपने ऐसा बुक बना दिया जो बहुत ज़्यादा टफ हो, डिफिकल्ट हो और या तो बहुत आसान हो, नहीं नहीं, मानसिक स्तर के अनुरूप होना चाहिए, ठीक है। व्याख्या स्पष्टीकरण उदाहरण की मदद से का विषय का सरलीकरण हो, मतलब व्याख्या हो, उसका एग्जाम्पल्स हो, आसान शब्दों में बने। पाठ्य पुस्तक की विशेषता ये भी है कि पाठ्य पुस्तक में विद्यार्थियों को स्वयं पढ़ने की रुचि विकास करने की क्षमता होनी चाहिए। ऐसा बुक हो कि बच्चों में खुद से रुचि हो स्वयं से पढ़ने की। अन्य लेखों विद्वानों के संदर्भ स्पष्ट, विश्वसनीय तथा वैध हो, मतलब सही लिखा हो, वैध, वैलिड, वैलिड चीज़ें लिखी हो, स्पष्ट लिखी हो, विद्वानों का संदर्भ लिखा हो और मुख्य पृष्ठ सचित्र, आकर्षक तथा सजल। पाठ्य पुस्तक की विशेषता ये भी है कि अच्छी होनी चाहिए, उसकी लिखावट अच्छी होनी चाहिए, उसका चित्र अच्छा होना चाहिए, उसका प्रकाशन अच्छा होना चाहिए, मुद्रण स्वच्छ शुद्ध तथा स्पष्ट हो, ठीक है, आकार सुविधाजनक हो, बहुत भारी या बहुत छोटा या बहुत बड़ा ना हो। अध्याय, अध्यायों का आकार बालकों के स्तर तथा क्षमताओं के अनुरूप। अध्याय का मतलब जो एक्सरसाइज है ना, जो प्रॉब्लम्स क्वेश्चंस है ना, वो बालकों के स्तर पे होना चाहिए। इसके अलावा आप और भी लिख सकते हैं कि बहुत महंगा ना होना चाहिए और आपके फ्यूचर से जुड़ा, जुड़ा हुआ होना चाहिए, आपके समाज से जुड़ा होना चाहिए। तो ये हो गई पाठ्य पुस्तक की विशेष। तो दोस्तों और भी विज्ञान में और भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे कि भौतिकी विज्ञान जीव विज्ञान में क्या संबंध है, भौतिक विज्ञान का भूगोल से क्या संबंध है, भौतिक विज्ञान का दूसरे सब विषयों से क्या संबंध है, भौतिक विज्ञान गणित का क्या संबंध है, सामाजिक विज्ञान का जीव विज्ञान से क्या संबंध है। तो ये विषयों का जो संबंध है ना, उसको अगली वीडियो में जानेंगे, ठीक। छोटे छोटे पार्ट्स में करके खत्म करते हैं वीडियो को।
आप 10 मिनट 15 मिनट जब भी ऐसे कुछ कर रहे हो तो और आप, आप देखते रहिए ताकि दिमाग में रहे और जाके एग्जाम में लिख के आ जाए, ठीक है। अब आप कमेंट में बताइए कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, कैसा लगा ये वीडियो, और प्लीज़ कोई फीडबैक हो तो जरूर बताएं। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ के बहुत खुशी मिलती है। और प्लीज़ कमेंट्स में आप टॉपिक भी बता सकते हैं कि सर इस टॉपिक पे वीडियोज़ बनाइए, डेफिनेटली मैं बनाऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं कमेंट बॉक्स में, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, एक बार रिवीजन करते रहिए, अपना खूब ख्याल रखिए और अच्छे मार्क्स लाना है। जय हिंद।